जय माता दी। आइए जानते हैं 2023 में gudi padwa की katha, पूजा विधि, महत्व। हिंदू नववर्ष की शुरुआत गुड़ी पड़वा से ही होती है। गुड़ी पड़वा के पर्व का उत्साह खासकर महाराष्ट्र राज्य में देखने को मिलता है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक में भी धूमधाम से गुड़ी पड़वा का पर्व मनाया जाता है। गुड़ी यानी विजय पताका। गुड़ी पड़वा के दिन पताका ध्वज लगाने की परंपरा है। मराठी समुदाय के लोग गुड़ी पड़वा के दिन घर के बाहर गुड़ी बांधकर पूजा करते हैं। इसे सुख समृद्धि का सूचक माना जाता है। जानते हैं gudi padwa की तिथि, पूजा विधि, कथा और महत्व के बारे में। कर्नाटक में गुड़ी पड़वा को युगादि, तेलंगाना में उगादी, कश्मीर में नवरेह, मणिपुर में सजीबू, नोगमा पानबा, गोवा और केरल में संवत्सर पड़वो और सिंधु समुदाय के लोग गुड़ी पड़वा को चेती चंड पर्व के नाम से मनाते हैं। गुड़ी पड़वा का पर्व इस साल 22 मार्च 2023 को मनाया जा रहा है। चैत्र माह की प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 21 मार्च 2023 को रात दस बजकर बावन मिनट से होगी और इसका समापन 22 मार्च 2023 रात आठ बजकर बीस मिनट पर होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार गुड़ी पड़वा का पर्व 22 मार्च को मनाया जाएगा। वहीं पूजा के लिए 22 मार्च 2023 सुबह छः बजकर उनतीस मिनट से सात बजकर उनतालीस मिनट का समय शुभ रहेगा। गुड़ी पड़वा के दिन गुड़ी बनाने की परंपरा है। इसके लिए एक खंभे में पीतल के पात्र को उल्टा रखकर इसमें रेशम के लाल पीले केसरिया कपड़े बांधे जाते हैं। इसे फूल मालाओं और अशोक के पत्तों से सजाया जाता है। गुड़ी पड़वा पर लोग सूर्योदय के समय शरीर में तेल लगाकर स्नान करते हैं। घर के मुख्य द्वार को आम या अशोक के पत्ते और फूलों से सजाया जाता है और रंगोली बनाई जाती है। घर के बाहर या घर के किसी हिस्से में पताका लगाया जाता है। इस दिन लोग भगवान ब्रह्मा की पूजा करते हैं, फिर गुड़ी फहराते हैं।
आइए सुनते हैं गुड़ी पड़वा की पौराणिक कथा। गुड़ी पड़वा मनाने से जुड़ी पौराणिक कथा के अनुसार त्रेता युग में दक्षिण भारत में राजा बलि का शासन हुआ करता था। भगवान राम जब माता सीता को रावण से मुक्त कराने के लिए लंका की ओर जा रहे थे, तब दक्षिण में उनकी मुलाकात बाली के भाई सुग्रीव से हुई। सुग्रीव ने भगवान राम को बाली के कुशासन और आतंक के बारे में सारी बातें बताई। तब भगवान राम ने बाली का वध कर उसके आतंक से सुग्रीव को मुक्त कराया। कहा जाता है कि जिस दिन भगवान राम ने बाली का वध किया था, वह दिन चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा का दिन था। इसलिए हर साल इस दिन को दक्षिण में गुड़ी पड़वा के रूप में मनाया जाता है और विजय पताका फहराई जाती है। आज भी गुड़ी पड़वा पर पताका लगाने की परंपरा कायम है। श्री राम द्वारा बाली के वध किए जाने के अलावा गुड़ी पड़वा को लेकर अन्य मान्यताएं भी हैं, जिसके अनुसार इस दिन छत्रपति शिवाजी महाराज ने विदेशी घुसपैठियों को पराजित किया था। इस जीत की खुशी मनाते हुए शिवाजी महाराज और उनकी सेना ने गुड्डी फहराई थी। चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा के दिन ही ब्रह्मदेव ने सृष्टि का निर्माण किया था, इसलिए इस दिन ब्रह्मदेव की पूजा का महत्व है। गुड़ी पड़वा के दिन किसान अपनी नई फसल उगाते हैं। गुड़ी पड़वा के दिन से ही चैत्र नवरात्रि शुरू होती है। मान्यता है कि गुड़ी पड़वा के दिन ही संसार में पहली बार सूर्य उदित हुए थे, इसलिए शास्त्रों में गुड़ी पड़वा को संसार का पहला दिन भी माना जाता है।